अगर आप एक क्लासी हार्टी अरेंज कर रहे हैं तो आप उसके लिए ये क्लासिक बैटनबर केक बना के तयार कर सकते हैं बहुत ही मज़ेदार लगता है आई एस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम एक स्क्वाइर पैन ले लेंगे और इसे ओल की मदद से ग्रीस कर लेंगे आप यहाँ पे बटर या पे घी का भी इस्तमाल कर सकते हैं अच्छे से पूरा पैन को ग्रीस कर लेंगे अब हम एक एलमीनियम फॉल को थोईसा फोल करके दर्म्यान में एक सेक्शन बना लेंगे क्योंकि हमें दो डिफरेंट कलर्स के स्पंज बेक करने हैं और इस तरह के से दो बटर पीपर्स कट करके हम रख देंगे तो इस तरह के से हमें अपने पैन की ग्रीसिंग करनी है और सेटिंग करनी है अब हम इसको एक दर्फरक देंगे अब हम वन कप मिल्क ले लेंगे इसमें आट करलेंगे यानि कि संथिटिक विनेगर जो होता है सफैज सिर का इसको अच्छे से mix करके एक दर्फरक देंगे अब हमें एक bowl ले लेंगे और इसमें एक छना रख लेंगे साथ ही इसमें एट कर देंगे मैदा यानि के फ्लार वन एन आफ कप वन फॉर्थ कप मिल्क पाउडर थ्री फॉर्थ का पाउडर शुगर यानि के पाउडर चीनी सिंपल मैंने ग्रैंडे में चीनी को पीस लिया है वन फॉर्टी स्पून बेकिंग सोडा और अब हम इस सब को अच्छे से छान लेंगे ताकि जो भी लंस हैं वो यही पर खतम होजे अब हम इसको एक बाई मिक्स कर लेंगे अब हम इसमें अट कर लेंगे अफ कप ओईल कोई भी ऐसा ओईल लेजिएगा जिसके कोई स्ट्रॉंग इस्मेल ना हो और साथ ही मिल्क और विनेगर का जो हमने मिक्स्टर बनाया था जिसको हम butter milk बोलते हैं वो भी add कर लेंगे इसमें और अब हम इसको अच्छे से mix कर लेंगे तो यह बहुत ही असानी से mix हो जाएगा और batter जो है वो तयार हो जाएगा तो देखे हैं कि smooth सा batter बनके तयार हो गया है अब हम इस batter को दो हिस्सों में divide कर देंगे यानिके दो बोल्स में equally डाल देंगे क्योंकि हमें इसको दो flavors में बनाना है तो simple vanilla flavor के लिए हम इसमें अट कर लेंगे vanilla essence few drops यानिके कुछ कत्रे इसमें अट कर लेंगे मेरे पास जो vanilla essence है वो clear vanilla extract है और बहुत ज्यादा strong estimate चंद कत्रे ही इसमें अट करूंगी तो यह अच्छे से mix हो चुका है अब हम दूसरे bowl में अट कर लेंगे strawberry essence या फिक और भी fruit essence आपके पास available हो तो वो few drops आप अट कर लेजेगा इसमें कुछ drops red food color के अट कर लेंगे pink color बनाने के लिए और इसको अच्छे से mix कर लेंगे अब हम दोनों bowls को ले लेंगे और एक साथ ही grease के हुए pan में डालेंगे एक साथ pour करने से pan का जो हमने section बनाया है वो खराब नहीं होगा अब हम इसको bake कर लेंगे तो bake करने के लिए मैंने 10 मिनट के लिए करहाई को low flame पे preheat कर लिया था अच्छे से गरम की हुए करहाई में हमें एक stand रखेंगे और उसमें baking pan रखके इसको cover करके bake कर लेंगे 20 तो 25 मिनट में ये अच्छे से bake हो जाएगा low to medium flame पे तो तकरीबन 25 मिनट हो चुके हैं केक को चेक कर लेंगे एक skeever की मज़द से skeever को केक में डालेंगे और अगर skeever पे कोई better नहीं लगा हुआ तो इसका मतलब हमाया केक जो है वो bake हो चुका है अब हम इसको ठंडा कर लेंगे जब ये ठंडा हो जाएगा तो हम केक को निकाल लेंगे और अब हम इसकी trimming कर लेंगे तो इसका जो top पार्ट है और sides है उसे हम cut कर लेंगे तो मैंने दोनों sponges को trim कर लिया है अब हम इसको इस तरह ये किसे half कर लेंगे ये देखिए like this अब हम इस sponge पे jam लगा के इसको असेम्बल कर लेंगे तो यहाँ पर मैं strawberry jam कर इस्तमाल कर रहे हूं लेकिन यहाँ पर apricot jam यूज होता है तो अगर आपके पास वो हो तो वही उसकेजिएगा वैसे तो आप कोई भी jam जो है वो यहाँ पर इस्तमाल कर सकते हैं इस तरह बहतरीन तरह किसे यह assemble हो जाएगा अब हम केक को कवर करने के लिए बिल्कुल क्लीन काउंटर टॉप पे थोरी सी आइसिंग शुगर स्प्रिंकल कर लेंगे और इस पे हम तकरीबन हाफ कप की करी फोंडिन जो है उसको रोल कर लेंगे मैं आप लोगों को हमेट फोंडिन की रेसिपी जो है वो बनाना बता चुकी हूँ अगर आप लोग देखने चाहते तो आई बटन में लिंक का रहा होगा वहां से आप देख सकते हैं हम अपने केग को फोंडिन पे कवर करेंगे लेकिन जो क्लासिक बैटन बर केक होता है उसे हम मार्जिपान में कवर करते हैं वो बेसिकली आलमिन पेस्ट होता है लेकिन उसमें एग बाइट सलती है और हमने यहाँ पे एगलस केग बनाया है तो इसलिए हम इसको प्रॉपर इसलिए मैं यहाँ पर नॉर्मल जो हमारी फोनेंट है उसको इस्तमाल कर रही हूँ फोनेंट पर थोरा सा पानी लगा लेंगे क्योंकि हम अपने केक पर कोई फ्रॉस्टिंग वगर अने लगा हुए है इसके लिए हम इसको स्टिक करने के लिए थोरा सा इसके ओपर पानी लगा लेंगे और फिर हम केक को इसके ओपर रखेंगे और इस तरहे किसे फोल कर लेंगे आप केक के आउटर साइड पे भी जैम का इस्तमाल कर सकते हैं प्रॉपर हर तरफ जैम लगा लें तो इससे भी फोन इंड अच्छे से चिपक जाएगी आपके केक पे लेकिन मैं पास जैम खतम हो गया था इसलिए मैंने वाटर का इस्तमाल किया है तो तया है हमाया बहुती क्लासी एगलेस बेटिनबर्ड केक विदाउट अविन अब मैं आपको इसको कट करके दिखा दी हूँ तो देखे कितना मज़ेदार सा ये केक बनके तयार हुआ है काफी टेस्टी है और जो लोग एगलेस केक पसंद करते हैं उन लोगों के लिए तो ये बहतरीन है तो तयार है हमाया बहुत ही मज़ेदार सा केक अगर आपको इसकी रेसिपी पसंद आई तो इस विडियो को लाइक कीजिएगा मेरी यूट्यूब चैनल को सबस्क्राइब करना मत भूलेगा मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में अल्ला हाफिज झाल